स्वागत है दोस्तों Tricks ka adda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं ग्रुप डी के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। आज हम लोग देखेंगे numerical को, जो कि आप सभी का बहुत ही डिमांडेबल टॉपिक था कि numerical का वीडियो सर अपलोड कीजिए। मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट numerical का वीडियो आप लोग के सामने लाया हूं, जो कि पूरी तरह से आपको Tricks के साथ आपको यानी Tricks के मदद से आज हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो ये numerical का क्वेश्चन है और इसको हम लोग फुल्ली Tricks से हम लोग सॉल्व करेंगे। आज के बाद अगर इस तरीके का अगर क्वेश्चन में अगर आप लोग को दिक्कत होता है तो आज के बाद कभी भी दिक्कत नहीं होगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग को क्वेश्चन देखना है कि मतलब numerical का क्वेश्चन जो होता है पहला देखना होता है कि मतलब क्या क्वेश्चन दिया हुआ है और कौन कौन सा डाटा दिया हुआ है और क्या निकालना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को देखते हैं कि 16 ओम का प्रतिरोध वाले तार के लंबाई को 2 गुना कर दिया जाए तो जो नया जो प्रतिरोध बनेगा तार का वह क्या होगा। इस तरीके का टॉपिक बहुत सारा क्वेश्चन इसे बनता है कि मतलब 2 गुना कर दिया जाए, 3 गुना कर दिया जाए, 4 गुना कर दिया जाए तो उसका जो नया प्रतिरोध होगा वो क्या होगा। इस तरीके का बहुत क्वेश्चन आता है और हम लोग उसको सोल्व करने लगते हैं। तो इसका बहुत आसान ट्रिक मैं आपको दे रहा हूँ जो जिसके मदद से आप 1 मिनट के अंदर यानी 10 से 20 सेकेंड के अंदर आप इसको क्या कर दीजिएगा, सॉल्व कर दीजिएगा। बहुत आसान टॉपिक है, ध्यान रखिएगा। Numerical होता है ना, बहुत आसान है, तो आप लोग सॉल्व कीजिएगा। तो देखिए इसका Tricks क्या होने वाला है, तो ध्यान रखिएगा जितना जो दिया हुआ है, जैसे 16 ओम दिया हुआ है तो सबसे पहले हम लोग 16 करेंगे, उसके बाद गुना में करना है। उसके बाद ध्यान रखिएगा कितना गुना दिया हुआ है, 2 गुना दिया हुआ है। तो जितना दिया हुआ रहे, जितना गुना मतलब दिया हुआ रहे, क्या हो जाएगा, ध्यान रखिएगा कितना गुना दिया हुआ है, 2 गुना। तो जितना दिया हुआ रहे उसको स्क्वायर करना है। क्या करना है, जितना दिया हुआ रहे उसको क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है। अब देखिए कितना हो गया, तो ध्यान रखिएगा 16 गुना 1 बटा कितना हो गया, तो ध्यान रखिएगा 4 हो गया। अब 4 से कितना बार में कटेगा, 4 बार में कटेगा, यानी कितना हो जाएगा, एक से गुना करेंगे तब 4, यानी इसका जो नया प्रतिरोध होगा वो कितना होगा, तो 4 ओम हो जाएगा। समझे। एक बार फिर से इसको देखिए क्या हो गया, तो ध्यान रखिएगा 16 कह रहा था कि इसका जो प्रतिरोध है 16 ओम के प्रतिरोध के तार को दुगना कर दिया जाए तो इसका नया प्रतिरोध क्या होगा। तो देखिए 16 ओम था इसका, तो हमने क्या कहा कि इसको जितना गुना रहे उसको क्या कर देना है, स्क्वायर करना है। तो 2 गुना है तो 2 के स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। अब हम इसको अगर काटेंगे तो 4 बार में यानी कितना हो गया, तो ध्यान रखिएगा इसका नया जो प्रतिरोध होगा वो कितना हो जाएगा, 4 ओम हो जाएगा। समझे। अब जितना गुना कहता, अगर मान लिया जाए कि यहाँ 2 गुना के जगह और आगे भी क्वेश्चन कर सकता था, तो जितना कहेगा उतना का स्क्वायर हम कर देंगे। आइए दूसरा क्वेश्चन के माध्यम से हम समझने का इसको और अच्छी तरीके से प्रयास करते हैं। चलिएगा अगला क्वेश्चन एक बार देख लीजिए, फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन है, टाइप सिर्फ चेंज किया हुआ है। तो ध्यान रखिएगा 81 ओम प्रतिरोध वाली तार को 3 गुना कर दिया जाए, उस बार 2 गुना था, यहाँ पे 3 गुना है, तो 3 गुना कर दिया जाए तो इसका जो नया प्रतिरोध होगा वह क्या होगा। अब देखिए कि यहाँ 81 ओम दिया हुआ है, तो हमने क्या बताया था कि जितना गुना का है उसका क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो 1/3 गुना कह रहा था, 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, तो 9 कर देंगे तो 9 नमा कितना हो गया, 81 हो गया। यानी जो नया जो प्रतिरोध होगा वो कितना हो जाएगा, 9 ओम हो जाएगा। यानी जितना गुना कहेगा ना इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, और जितना जो गुना अगर कह देगा उसका स्क्वायर करके डिवाइड कर देना है। अब मान लिया जाए कि क्वेश्चन आता कि 64, अगला एक बार क्वेश्चन फिर से देख लीजिए। अगर मान लीजिए कि अगला क्वेश्चन रहता कि 64 ओम का जो प्रतिरोध है इसका अगर मान लीजिए कि कह देता कि 2 गुना हो जाए, यानी तार की लंबाई को 2 गुना कर दिया जाए तो प्रतिरोध क्या होगा, तो 2 गुना के स्क्वायर कितना हो जाता है, 4 गुना हो जाता है, यानी तो क्या हो जाएगा, तो यानी 16 चौके 64, यानी इसका जो हो जाता कितना हो जाता, तो 16 ओम प्रतिरोध हो जाता। समझिए, यानी अगर नया प्रतिरोध निकालने के लिए अगर कहें तो यानी जितना भी अगर है 81 अगर है तो इसको हम लोग क्या करेंगे, जितना है तो यानी एक्स स्क्वायर इसको कर देते हैं और जितना रहेगा उस तरीके से इसको क्या कर देंगे, सोल्व कर देंगे। तो ये बहुत आसान तरीका है। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताइएगा। फिर हम लोग, मैं प्रयास करूंगा प्रतिदिन numerical का एक एक टाइप आपको प्रतिदिन बताते रहें और Tricks के माध्यम से जितना आसान से आसान जो मेथड होता है उसके द्वारा हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताइएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।